जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब परिवार फेसबुक पेज पे। हम किसी विशेष कामना के हेतु किस प्रकार से सप्तशती में संपुट पाठ करते हैं। सप्तशती का सामान्य पाठ अनेकों प्रकार के पाठ होते हैं और पूरे के पूरे सप्तशती को किसी कामना के अंतर्गत संपुट करके भी पाठ किया जाता है। जो सरल सामान्य विधि है उसे आज हम श्री दुर्गा सप्तश्लोकी को संपुट करके देखेंगे। जो लोग पूर्ण सप्तशती का पाठ नहीं कर पाते हैं और जिनकी विशेष कामनाएं हैं वैसी, उन्हें सप्तश्लोकी दुर्गा की भी पाठ संपुट करके करने से उनकी मनोकामना फलीभूत होगी। तो इसमें एक तो मूल पाठ हो गया जो हम देख रहे हैं, अथ सप्तश्लोकी दुर्गा, शिववाच देवीवाच, फिर विनियोग है और विनियोग के पश्चात वह सात मंत्र हैं जिसको कि हम दुर्गा सप्तश्लोकी में पढ़ते हैं। अब इन सात मंत्रों को किस प्रकार से हम संपुट करेंगे। एक है संपुट का मंत्र, जिस कामना की पूर्ति के लिए जिस मंत्र का हम प्रयोग करेंगे वह संपुट मंत्र होगा। तो हम उदाहरण के लिए मान लेते हैं कि घर में मांगलिक कार्य नहीं हो पा रहे हैं, बहुत कलह कलेश मचा हुआ है, हमें घर में मांगल्य कार्यों की पूर्ति हेतु, घर में मांगलिकता आने हेतु और सभी प्रकार के कल्याण हेतु मंत्र का प्रयोग करना है। और उस मंत्र का प्रयोग किस प्रकार से करेंगे, कौन सा वह मंत्र रहेगा, उसे देख लेते हैं। संपुट मंत्र हम यहाँ पे प्रयोग करेंगे सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। तो अब किस प्रकार से हमें यह प्रयोग करना है, तो आरंभ से देखिए, इसे मैंने लिख करके दिखाने का प्रयास किया है। आप सभी अगर चाहेंगे तो हम अलग-अलग से ये हर कामना के अंतर्गत अलग-अलग पूरा यह पाठ बना करके वीडियो चैनल पे डाल देंगे, जैसा आप चाहें। तो यहाँ सर्व प्रकार के मंगल और कल्याण हेतु श्री दुर्गा सप्तश्लोकी संपूर्ण पाठ, शिववाच देवीवाच, यह पूर्व पीठिका जो आरंभ की है, ठीक है। उसके पश्चात हम विनियोग कर रहे हैं। विनियोग में क्या बदलाव करना है, सामान्य विनियोग क्या है, सामान्य विनियोग में है अस्य श्री दुर्गा सप्तश्लोकी स्तोत्र मंत्र से नारायण ऋषि छंद श्री महाकाली महालक्ष्मी महासरस्वतो देवता, यहाँ तक सब सेम रहेगा हर प्रकार के संपुट पाठ में। अब यहाँ श्री दुर्गा प्रीत्यर्थम है, यह भी हम बोलेंगे, लेकिन उसके बाद जिस कामना के हेतु हम वह पाठ करने जा रहे हैं संपुट का, उसे भी बोलेंगे। जैसे यहाँ पे हम जो करने जा रहे हैं सर्वमंगल प्राप्त्यर्थम, तो इसे लगा दिए हैं। दुर्गा प्रीत्यर्थम के बाद हम बोले सर्वमंगल प्राप्त्यर्थम श्री संपुट सप्तश्लोकी दुर्गा पाठे विनियोग। यह विनियोग एक बार करेंगे और उसके पश्चात संपुट। संपुट कैसे लगाना है उसे देख लीजिए। कभी भी संपुट लगाने की विधि किसी भी प्रकार के पाठ को जब करते हैं तो ऐसे ही संपुट लगाना होता है। मूल मंत्र यहाँ से आरंभ हो रहा है, ओम ज्ञानमपि चेतांसीम देवी भगवती ही सब राधा कृष्ण मोहाय महामाया प्रक्षति। अब इसका ये हो गया मूल मंत्र आपका, ठीक है। संपुट कैसे लगाना है? संपुट मंत्र हम दो बार पढ़ेंगे। संपुट का अर्थ होता है किसी एक मंत्र को किसी दूसरे मंत्र के मध्य बांध देना, ठीक है, बंधित करना, घेर देना। तो गलती लोग क्या करते हैं कि एक बार संपुट मंत्र पढ़ेंगे, उसके बाद मूल मंत्र का पाठ होगा, पाठ जिसका करना है, और उसके बाद फिर एक बार अगला संपुट का पाठ कर देंगे संपुट मंत्र का, और उसके बाद फिर दूसरा मंत्र पढ़ देंगे। ये गलत विधि है, ध्यान रहे, ठीक है। दो बार संपुट मंत्र का पाठ पहले होगा, फिर मूल मंत्र का पाठ होगा, फिर दो बार संपुट मंत्र का पाठ होगा, तब जाके दूसरे मंत्र का पाठ होगा, ठीक है। तो इसका उदाहरण यहाँ करके आपको दिखा दिए हैं। यह उदाहरण है जिसमें कि संपुट मंत्र का पाठ कर रहे हैं, सर्वमंगल मांगल्य वाला दो मंत्र दो बार पाठ किए, ठीक है। उसके पश्चात मूल मंत्र का पाठ किए एक बार, तब जाके पुनः संपुट मंत्र का दो बार पाठ किए, और उसके पश्चात अब जो पाठ होगा वह यह दूसरा मंत्र जो है यह पाठ होगा। यह मंत्र पढ़ने के बाद पुनः जो है संपुट मंत्र का दो बार हम पाठ करेंगे सर्वमंगल मांगल्य वाला, ठीक है। और उसके पश्चात तब जा करके हम तीसरे मंत्र का पाठ करेंगे, सर्वमंगल मांगल्य शिवे सर्वार्थ साधिके शरण त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। अब ये सोचिए इसी मंत्र से हम संपुट कर रहे हैं, तो यहाँ कितना बार यह मंत्र पढ़ लिए हैं हम तीसरे बार में? पांच बार। पहले दो बार संपुट का इसके पहले पढ़ लिए, ये हो गया मूल मंत्र, और उसके पश्चात पुनः दो बार सेम मंत्र को, और उसके बाद फिर जो है यह मंत्र पढ़ेंगे चौथा। इस तरीके से संपुट किया जाता है, किसी भी मंत्र का संपुट इसी प्रकार से लगाया जाता है। तो आशा करते हैं कि इस विषय को आप सभी समझेंगे, और आगे आप सभी चाहें तो हम पूरा लिख करके एक एक संपुट पाठ का पीडीएफ भी दे देंगे या वीडियो बना करके भी बता देंगे। जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।